मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं केरियर मत्रा के यूट्यूब चैनल को दोस्तों हम लोग का एम है आप लोग की सक्सेस चाहें वो आरो का एक्जाम हो गया चाहें PCS-PRE चाहें BU यह तीन एक्जाम बिसिकली हम टारगेट कर रहे हैं हमारा जो पूरा कोर्स है अगर इसमें आप देखेंगे तो यह तीनों एक्जाम में जितने भी कोश्चन साने हैं GS के वो सब कुछ कवर अप हो जाएंगे आपको ना तो NCRT पढ़नी पढ़ेगी नहीं आपको current affair with aesthetic इसकी tension लेनी पढ़ेगी मतलब current affair को aesthetic subject के साथ आपको कैसे पढ़ना है कहीं से आप आपको कुछ और पढ़ने की जरूवत नहीं पढ़ेगी यह PDF अपने आप में more than sufficient है selection 100% for sure होगा अब यहां पर अगर आप चाहते हैं इस course में अन्रोल कराना तो 9027281376 और 639564 9901 these are the numbers where you can contact us आपको जो यह course provide किया जा रहा है 1199 रुपय का total course है जिसमें आपको यह सारी कर सकते हैं उसके बाद आप course में अन्रोल करा सकते हैं बारहाल आज का जो हमारा ये वीडियो रहेगा और आने वाले जो वीडियो रहेंगे वह इन सेट्स के बेस पर ही रहेंगे आगर आप नहीं भी चाहते हैं अन्रोल कराना इन जितने भी वीडियो आएंगे इसको complete करते हैं आज के अपना पहले टेस्ट सो पहला जो यहां पर हमारा कोशन है इसमें हमने बात करी है कि निम्न में से किसने देश के प्रथम फाइव जी टेस्ट बैट का उधगाटन किया नरेंद्र मोधी एस सोमनात वेंकईया नैडू और अमिश्या ऐसे ही कोशन्स आपको से लगाने की कोशिश करिएगा और कमेंट सेक्शन में आप लोग बताईएगा आपको यह टेस्ट कैसा लगा और क्या कुछ आपका फीडबेक है इसके बारे में तो यहां पर अगर हम इसके एक पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं कि माई 2022 में मोधी के द्वारा यान इनको 5G परिक्षण और सत्यापन के लिए प्रियोग होने वाले उत्पादों के परिणाम के लिए विदेशों पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा यह कुछ एक पॉइंट है जो आपको यहां पर याद रखने है नेक्स्ट कोश्चन की बात करें यह जो कोश्चन है सोशल मीडिया मद्यस्तियानी की इंटरमीडियरीज से आशे ऐसे प्लेटफॉर्म से है जिसके 4 मिलियन से जादा सब्सक्राइबर हों 5 मिलियन से जादा सब्सक्राइबर हों 6 मिलियन या फिर 7 मिलियन से जादा सब्सक्राइबर हों यहां पर इसका आंसर के आएगा आपका जो social media intermediaries हैं इनके लिए compliance requirement यह पेश की गई सरकार के द्वारा और इसके अंतरगत कौन आएंगे जो 5 million से जादा सब्सक्राइबर जिनके हैं वो ITX 2021 के अंतरगत आएंगे चलिए next question की तरफ चलते हैं अगला question यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्न में से किसके तहत सरकारे social media पर अब वाहूं एवं fake news से प्रेरित उपद्रव और खत्रों की इस्तिती में internet shutdown कर सकती हैं अब यह जैसा आप देख रहे हैं आपर code of criminal procedure 1973 यह आपसे exactly question आ सकता है आपको दो सूची दे देंगे list दे देंगे exam में एक तरफ आपको यह लिखा होगा code of criminal procedure दूसरी तरफ लिखा हो बहुत important है 100% आपसे यह exam में पूछा जा सकता है next है इसमे temporary suspension of telecom services rules 2017 इसके बाद all of the above तो यह तीनों ही जिनके अभी हमने बात करी यह तीनों ही जो है इसके अंतरगत आते हैं इसके थुरू सरकार पावंदिया लगा सकती है याद रखेगा इनके year जरूर आपको याद रख करना तो आप हमारे course में enroll करा सकते हैं आपको यह सारी PDF प्रोवाइड की जाएंगी जहां कहीं जरूरत है वहां हर जगा explanation है हर question के साथ में अगला question यहाँ पर है इसकी धारा कौन सी धारा है जिसके तहत जो है सुरक्षा एजेंसियों को किसी भी computer की परताल करने data हासिल करने और अन्य जानकारियां हासिल करने का अधिकार है अब यह धारा 69.4 है 69.1 है 69.2 है 69.3 तो सही answer क्याएगा आपका धारा 69.1 चलिए आगे move on करते हैं अगला question जो आपकी screen पर है यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि संबिधान की किस अनुसूची में राज्यों एवं केंदर प्रदेशों में राजसभा की सीटों के आवंटन का प्रावधान किया गया है यह अनुसूची एक है दो है तीन है और चार सही answer क्याएगा आपका schedule 4 जो है इसके अंतरगत यह राजसभा की सीटों के आवंटन का प्रावधान किया गया है तो अगर आप बात करें राजसभ एक इसके तहट इसके एक तेहाई सदस जो है वो हर दूसरे वर्ष में सेवा निवरत होते हैं यानि कि रिटायर होते हैं आपको ये आर्टिकल बहुत जादा important है याद रखेगा क्योंकि ये 뉴스 में रहा है दूसरी चीज कि हर दूसरे साल जो है वो रिटायर होते हैं इसके अलावा राजसभा का अगर हम कारेकाल बात करें सदस्यों का तो वो कितना होता है छे साल का होता है ये सारे पॉइंट आप याद रखिए चलिए next question पर move on करते हैं अगला question यहाँ पर आपकी screen पर है कि निम्न में से किस अनुछेद में प्रावधान है कि राजसभा के सदस्यों का चुनाव राज विधान सभाओं के निर्वाचिस सदस्यों द्वारा संकरमर्णिये मत पद्धिती इसके द्वारा किया जाएगा ये जो है वो कौन से include करी गई है जो news में रही है अचा यहाँ पर यह आप जो देख रहे है अपनी screen पर यह हर state के जो जितनी भी राजसभा की सीटे हैं जो उसको आवंटित करी गई है वो यहाँ पर clearly mention है यह आप से 100% question आ सकता है जब paper tough होगा उस case में आपको arrange करने को दे दिया जाएगा घटते हुए करम में या फर बढ़ते हुए करम में राजसभा की सीटेओं को अनुसार जो है राज्यों को आप यहाँ पर सुमेलित करिए ठीक है या फिर उसको arrange करिए सुमेलित नहीं arrange करिए तो यहाँ पर जैसे हम देखें सबसे पहले आपको पूरा मिल जाएगा यह जो PDF है इस PDF में और यहाँ से के अलावा आपको कहीं से कुछ भी और नहीं पढ़ना होगा ठीक है तो एक बार यहाँ पर दियान से इसको देखते हुए चलिए सारे स्टेट्स को इसके बाद अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर की तो जम्मू कश्म चोटा सा स्टेट है उत्राखंड में भी तीन है उत्तरपरदेश एक नंबर आगे है उत्तरखंड से तो उत्तरपरदेश में कितनी है 31 सीट है इस तरीके से आप यहाँ पर चीज़ों को कलब कर सकते हैं और याद रख सकते हैं इसके अलावा अगर हम बात करें पंजाब की तो पंजाब में seats कितनी है, साथ seat'े हैं, राज्यसभा की, हरियाना की बात करें, हरियाना में कितनी seat'े है, पांच seat'े हैं, दिली की बात करें तो कितनी seat'े है, तीन seat'े है 10 हैं मद्द परदेश की बात करें तो 11 है इसके बाद आगे हम चलें और बात करें गुजरात की तो गुजरात में भी कितनी है 11 है ठीक है अब यहां पर आप इसको कलब कैसे कर सकते हो इसको आप इस तरीके से कलब कर सकते हो कि जैसे ही आप रायस्थान की बात करोगे में कितनी सीटे है 19 सीटे है गोवा छोटा सा है एक सीट है सिर्फ इसके बाद करनाटका की बात करें तो 12 सीटे है करनाटका में नेक्स्ट और लीचे चले और हम बात करें केरला की तो केरला में कितनी है 9 सीटे है सौरी करनाटका में कितनी हैं 12 सीटे हैं केरला में कितनी हैं 9 सीटे हैं इसके बाद तमिलनाडू की बात करें तो कितनी हैं 18 सीटे हैं पुद्दुजेरी यूनिन टरिटरी हैं एक सीट है आंदरपरदेश की बात करें तो आंदरपरदेश में कितनी हैं 11 सीटे हैं इसके बाद आगे हम बात करें तेलांगना की तो तेलांगना में कितनी है? साथ सीटे हैं अगर आप लोग चाहेंगे तो इसका एक ट्रिक भी बना दिया जाएगा किस तरीके से आप इसको याद रख सकते हैं अगर यहाँ पर थोड़ा बहुत आपको प्रॉब्लम हो तो इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें उलीसा की तो उलीसा में कितनी है? 10 सीटे हैं जहारखंड की बात करें जहारखंड में कितनी है? 6 सीटे हैं 36 गड़ की बात करें तो 5 सीटे हैं West Bengal में कितनी है? 16 सीटे हैं ये सब राजसभा के बारे में ही हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, बिहार की हम बात करें, तो 16 सीटे हैं बिहार में, इसके अलावा सिक्किम की बात करें, छोटा सा है, एक सीटे हैं, असाम की बात करें, असाम में 7 सीटे हैं, बाकी जितने नौर्थीस के स्टेट्स हैं, सब गें पर end कर रहा हूँ, I hope आपको ये PDF अच्छा लगा होगा और ये वाला जो सेशन है ये informative लगा होगा, ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए, notification bell के आइकन को तुरंत प्रेस करिए, हर एक वीडियो को complete देखे, if in case you are not interested in enrolling in the course, कोई दिक्कत नहीं है, आप हर एक वीडियो complete देखे, काफी कुछ आपकी यहां से help होगी, thank you so much.